बिहार में तीव्र गर्मी और लू से जल्द राहत मिलने का अनुमान है। भारतीय मौसम विभाग के अनुसार इस वर्ष मानसून निर्धारित समय से पहले राज्य में प्रवेश करेगा। आगामी मानसून सीजन के दौरान 13 से 18 जून के बीच पूर्णिया के रास्ते बिहार में मानसून आने की संभावना है, जो सामान्यतः आने वाली तिथि से चार दिन पहले है। साथ ही इस बार राज्य में सामान्य से अधिक वर्षा होने का भी पूर्वानुमान है। देश के अन्य राज्यों की तुलना में केरल में मानसून आमतौर पर 1 जून को आता है। इस वर्ष मानसून निर्धारित समय से एक दिन पहले 31 मई को केरल पहुंचने का अनुमान। मौसम विभाग ने यह भी स्पष्ट किया है कि मानसून आगमन की तिथि में चार दिन का पूर्व पश्चावर्तन संभावित है। अतः केरल में मानसून का आगमन 28 मई से 3 जून के मध्य होने की संभावना है। बंगाल की खाड़ी के अंडमान सागर और द्वीप समूहों में मानसून आमतौर पर 21 मई को पहुंचता है। हालांकि इस वर्ष 19 मई को ही वहां मानसून आने का पूर्वानुमान है। मौसम विभाग के अनुसार अगले तीन से पांच सप्ताहों में ला नीना की स्थिति बनने का अनुमान है। ला नीना की स्थिति के चलते इस वर्ष सामान्य से अधिक वर्षा होने की संभावना जताई जा रही है। मौसम वैज्ञानिकों का मानना है कि यदि केरल में मानसून समय से पहले प्रवेश करता है तो बिहार में भी पूर्णिया और किशनगंज के रास्ते मानसून समय से पहले ही प्रवेश करेगा। गौरतलब है कि पिछले वर्ष भी 13 जून को पूर्णिया के रास्ते बिहार में मानसून आया था। इसी तर्ज पर इस वर्ष भी 13 से 18 जून के बीच मानसून बिहार पहुंच सकता है। मौसम विभाग के अनुसार जून से सितंबर के दौरान चार महीनों में 106 प्रतिशत सामान्य बारिश होने का अनुमान है। आमतौर पर मानसून सीजन में औसतन सत्तासी सेंटीमीटर वर्षा होती है, लेकिन इस वर्ष बयानवे सेंटीमीटर के आसपास वर्षा होने की संभावना है। अच्छी बारिश होने से कृषि क्षेत्र को काफी लाभ होगा, जिसका सकारात्मक प्रभाव किसानों की आय पर भी पड़ेगा।